यहाँ पर इग्नू के जितने विद्यार्थी आज इग्नू की तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आज तेरह मई 2022 है तो एक एक करके और यहाँ पर मैं एक चीज़ और बताऊँगा, क्या इसकी लास्ट डेट को असाइनमेंट सबमिशन क्योंकि 15 मई 2022 इसकी लास्ट डेट है, क्या इसकी लास्ट डेट को एक्सटेंडेड किया जाएगा, नहीं किया जाएगा? अगर किया जाता है तो आप किस प्रकार से ऑनलाइन के माध्यम से सबमिट कर पाते हो या ऑफलाइन के माध्यम से? तो एक एक करके मैं सारी नोटिफिकेशन को इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करने वाला हूँ। तो चैनल पर चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाली कोई भी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो सबसे पहले नोटिफिकेशन के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आपका जिन विद्यार्थियों का बीएससी प्रोग्राम है तो उनका क्या यहाँ पर एग्जामिनेशन शेड्यूल जारी कर देगा लैब कोर्सेज का, ठीक है। गाइडलाइंस भी यहाँ पर अवेलेबल कर दी है, कौन विद्यार्थी एलिजिबल है। जिन विद्यार्थियों ने 2019 सेशन में 2021 सेशन के विद्यार्थी कोविड नाइन्टीन जिन जो कोविड नाइन्टीन चल रहा था उस दौरान उनका अगर लैब एग्जाम नहीं हो पाया बीएससी प्रोग्राम वालों का, तो उनका पूरा शेड्यूल यहाँ पर मेंशन कर रखा जो विद्यार्थी एलिजिबल है। तो यहाँ पर क्या आपका जो प्रैक्टिकल यहाँ पर लैब एग्जाम जो होगा वो अट्ठारह मई दो हज़ार बाईस से बीस मई 2022 तक कंडक्ट किया जाएगा। वही अगली नोटिफिकेशन की बात करूँ, अगली नोटिफिकेशन आपका जिन विद्यार्थियों का बीएससी प्रोग्राम है तो उनका क्या डेट शीट यहाँ पर अवेलेबल कर दी गई। यहाँ पर जैसे पेज को स्क्रॉल डाउन करूँगा तो यहाँ पर डेट सबसे पहले डेट मेंशन की गई है आपका क्या अट्ठारह पाँच दो हज़ार बाईस को, मतलब कि अट्ठारह मई दो हज़ार बाईस को है। सेशन यहाँ पर मेंशन किया गया है कब से आपका कंडक्ट किया जाएगा। यहाँ पर दस बजे से आपका स्टार्ट है, डेढ़ बजे तक आपका कंडक्ट किया जाएगा। यहाँ पर पूरा टाइम ड्यूरेशन मेंशन किया गया है और यहाँ पर कोड कब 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 मतलब कि दस बजे से मतलब दस से ग्यारह, फिर उसके बाद ग्यारह पंद्रह से बारह पंद्रह के बीच में, फिर बारह तीस से एक तीस के बीच में आपका कंडक्ट किया जाएगा, फिर उसके बाद उन्नीस तारीख को कंडक्ट किया जाएगा। तो ये डेट शीट थी। अब मैं बात करता हूँ जो असाइनमेंट सबमिशन जिसकी लास्ट डेट पंद्रह मई दो हज़ार बाईस डिसाइड की गई है, क्या इसकी डेट को एक्सटेंडेड किया जाए कि ऑलमोस्ट विद्यार्थी ऐसे इग्नू के जिन्होंने अभी तक असाइनमेंट अभी तक सबमिट नहीं किया और जिन विद्यार्थियों का रिजल्ट अपडेट नहीं हुआ उनका फेल्स हो रहा। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिनका जो रिजल्ट जो अपडेट हुआ इस बार का, अभी कुछ दिन कुछ दिन पहले क्या रिजल्ट अपडेट हुआ, बट उनका रिजल्ट क्या बहुत कम नंबर शो हो रहा है उस दौरान। तो ऐसे में क्या उनके ग्रीवियंस के मार्क्स ऐड हो जाएंगे या जो विद्यार्थी फेल है उनको क्या एग्ज़ाम फिर से देना पड़ेगा? अगर एग्ज़ाम देना पड़ता है तो फीस के द्वारा से पेमेंट करनी पड़ेगी। या फिर जिन विद्यार्थियों को प्रमोशन ऑफर किया गया था, प्रमोशन तो ऑफर किया गया बट उनके नंबर अभी तक अपडेट नहीं हो, क्योंकि मैंने ऐसे बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिन विद्यार्थियों को प्रमोशन ऑफर किया गया था उनके क्या नंबर अभी तक अपडेट नहीं किए गए, नंबर शो नहीं हो रहा है। तो ऐसा क्यों है? तो इस दौरान क्या अपनी क्वारी को, अपने ग्रीवियंस को, जो भी आपकी ग्रीवियंस क्वारी है, जो भी आपका रीजनल सेंटर वहाँ पर विजिट करके क्या पूछ सकते हो। और प्लस में आपके रिवोल्यूशन के भी अप्लाई कर सकते हो कि अगर आपके नंबर बहुत ज़्यादा कम है तो ये आपको लगता है कि इसके नंबर बढ़ सकते हैं। और यहाँ पर असाइनमेंट सबमिशन की बात करो, असाइनमेंट सबमिशन क्या आप ऑनलाइन के माध्यम से भी असाइनमेंट सबमिट कर सकते हो, ऑफलाइन के माध्यम से, और इसकी डेट कन्फर्म है कि बढ़ सकती है। और ये बढ़ सकती है, हो सकता है कि तीस मई तक हो सकता है इसकी लास्ट डेट बढ़ सकती है, उसके आगे मुश्किल चांसेस है बढ़ाने के गिनो, क्योंकि बहुत बार एक्सटेंडेड हो चुके हैं पहले से असाइनमेंट सबमिशन की। अगर फिर भी अगर आपने असाइनमेंट सबमिट नहीं किया तो ज़रूर असाइनमेंट सबमिट कर दें।
वहीं अगली नोटिफिकेशन की बात करूँ, नोटिफिकेशन आपका जून 2022 सेशन के लिए यहाँ पर लिंक असाइनमेंट सबमिशन की लिंक एक्टिवेट कर दी गई है ऑनलाइन के माध्यम से। वैसे बहुत पहले कर दी थी, बट इस रीजनल सेंटर ने, दिल्ली वन रीजनल सेंटर ने क्या फिर से असाइनमेंट सबमिशन की लिंक को एक्टिवेट कर दिया गया है। तो यहाँ पर क्या आपको किस प्रकार से इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और आप सबसे पहले यहाँ पर क्या क्या चीज़ फ्रंट पेज पर मैंशन करनी है वो चीज़ मैंशन कर रखा है। तो सबसे पहले नंबर पर enrolment number, programme code, course code, study centre code, ये सब चीज़ें यहाँ पर मैंशन करने के। तो सिंपली आपको क्या ये पेज को स्क्रॉल डाउन करूँगा, पेज को जब भी असाइनमेंट बनाओ तो इन बातों को आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। पेज को स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर ईमेल आईडी, आपका नाम, programme code, enrolment number, course code, then study centre code, फिर उसके बाद यहाँ पर ऐड फाइल पर क्लिक करना है। जैसे आप ऐड फाइल पर क्लिक करोगे तो आपकी गैलरी खुल जाएगी और जहाँ भी आपने अपनी पीडीएफ सेंड कर रखी है, डॉक्यूमेंट सेव कर रखा है, वहाँ पर आप सब सेलेक्ट कर करके अपलोड कर सकते हो। इस प्रकार से अपने ऑनलाइन के माध्यम से या ऑफलाइन के माध्यम से भी आप सबमिट कर सकते हो और इसकी लास्ट डेट जरूर एक्सटेंडेड की जाएगी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। वहीं अगली नोटिफिकेशन की बात करूँ, अगली नोटिफिकेशन आपका प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन से रिगार्डिंग यहाँ पर गाइडलाइंस मेंशन कर रखी है B C A, M C A, C I T programme के लिए जिन विद्यार्थियों का प्रैक्टिकल कोर्सेस है, ठीक है। और यहाँ पर क्या एम सी ए के लिए न्यू प्रोग्राम के लिए भी यहाँ पर शेड्यूल और गाइडलाइंस अवेलेबल कर दी गई है। P G D C A new programme के लिए भी यहाँ पर, और यहाँ पर क्या C M A D programme के लिए भी यहाँ पर क्या प्रैक्टिकल शेड्यूल मेंशन कर रखा है दिल्ली थ्री रीजनल सेंटर की तरफ से। तो ये कुछ नोटिफिकेशन थी जो मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ डिस्कस करी है प्रैक्टिकल के एग्जामिनेशन से रिगार्डिंग, बीएससी के गाइडलाइंस के रिगार्डिंग और प्लस में असाइनमेंट सबमिशन से रिगार्डिंग। और यहाँ पर क्या आप ऑनलाइन के माध्यम से असाइनमेंट सबमिट करें तो इसकी लास्ट डेट कंफर्म एक्सटेंडेड होगी। और जिनको रिजल्ट अपडेट हो चुका है बट नंबर कम है और ग्रीवेंस के मार्क्स के ऐड के बाद भी नंबर कम हो रहे हैं तो उस दौरान आप रिवोल्यूशन के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। वो बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए। और आपका स्टेटस भी अपडेट नहीं हो रहा है, स्टडी मटेरियल आपको प्राप्त नहीं हो रहा, तो इस दौरान अपने रीजनल सेंटर पर जा करके जो भी आपका रीजनल सेंटर है वहाँ पर विजिट करके अपनी क्वायरी को बता सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।